नमस्ते दोस्तो रिनमसी टेलर चाइनल पर आप्लोग का स्वागत है आज हम ईसे आप लोगको तीन मीटर का सलेवारक का कटिएसे बताने जा रहे हैं दोस्तो जितने नए लोग देख आहिए दोस्तो वीडियो को पूरा देखिएगा आप वीडियो पसंद आये तो लाइक कि अब आप लोग का रेगुलर वीडियो मिलता रहेगा दोस्तों अब यह मेरा यह कपड़ा हो गया है इसे फोल लेते हैं इसको दो फोल्ट में कर लेते हैं दोस्तों इतना ध्यान देना कि हम ऐसे दो फोल्ट में करते हैं तो जो खूली वाला जो पाठ है वह हमें इसे इधर का साइड में रखेंगे और जो बंद वाला साइड है जो अपने तरफ रखेंगे इतना ध्यान दिजिएगा दोस्तों यह चावड़ा पट्टीस में बनेगा मैं वह भी बता रहे हूं कैसे कटिंग होगा उसका अब यहां पर इसे देखें कम बेसी कपड़ा है इसे हम ब्रावर कर लेते हैं अब इतना ब्रावर करके कटिंग कर लेते हैं कि अब यहां हमें 3 इंची के पट्टी चाहिए तो 3 इंची को हम यहां पर कपड़ा अश्क डरा लें अब यहां से 3 इंची हो प्लस में हां 5 इंची मुड़ाएंगा तह हम यह साधे 3 इंची का मार का लगाएं अब देखे दोस्तों हमने तेहां साधे तीन इंची पर मारकई लगाए हैं पलस इधर भी हाप इंची पर लगा दियें जो मुड़ाएगा मेरा पुल्ट होगा उस ता भी आप हम यहां से लंबाई का नाप लेंगे यह तो पल्टा जाएगा पुल्ट हो जाएगा तहा हम इस इंची और लेते हैं साध़े ब्यादीस है मेरा 28 पर हम यहां परमारका लगाते हैं तो अब मेरा मुहरी 11 इंची है कि एससे गारटे 20 वह पांच तन्यरसी अधर पांच पर यहां देखिए साधे 5inks है इसमें लगा रहे हैं अब इसको हमел लगाना है और आकर को देखिए इस डंग में हम रखेंगे इस अब यह मारक लगा है अब यहां हम 11 इंची मोहरी भी लिख देते हैं इसमें रूक नहीं रहेगा इसलिए से हम यहां हुक के ऐसे फर्मूला नहीं बनाए है ऐसे हुख भी लगता है अब यहां पर से यह कटिंग होके निकल जाएगा इसे सबसे पहले हम ऐसे पोल्ड भी कर लेंगे ताकि मेरा दोनों पल्ला बरावर से से कटिंग हो जाए साड़े पांच पर फिर हम नीचे भी लगा लेते हैं इसे अब कटिंग हो गया हां अपि कटिंग इसे कर देते हैं अब इसे हम पोल्ड करके पहले हम उपर का भाग हम काट लेते हैं अब यह पाइर वाला दोनों पाइर का एक साथ निकल गया है बीच में देखी दोस्तों यह जॉइंट भी है यह तो खुला है यह जॉइंट है इसे हम कटिंग कर लेते हैं तब दोनों पाइर का यह हो जाएगा अब इस पर हम नाप जो लंबाई है और नाप हम लिख देते हैं से 42 इंची है नीचे हम 11 इंची मोहरी भी लिख दिया है अब इसे हटा लेते हैं अब इसको हम बेल्ट निकालना है पहले बेल्ट मेरा इसे सात इंची था ऐसे पतली दूबली है लड़की तो हमको क्या इसमें जोड नहीं लगाने पड़ेगा इसमें जोड नहीं लगाना है अगर हेल्दी जब बनेगा 42-44 बनेगा तब यहां पर हमको क्या होगा इसे 3-4 इंची जोड लगाने पड़े लेकिन इसमें नहीं लगाएं इसका कमर बनेगा इसे 34 इंची चाव इंची इसे लूजिंग रहा जाता है तठीक है अब हम इसको साथ इंची का बेल्ट है तो हम यहां पर से साढ़े साथ पर है आधा इंची सिलाई का हां और साथ इंची फिर इधर का अब पलास उपर जो हम मोड़ें पोल्ड करेंगे उसके लिए हमको देल्ड हिंची अब यह तीनों लाइन को हम सीधा मारका लगा लें अब इसे कटिंग करके हम निकाल दें अब यह क्या हो गया मेरा वेल्ट प्यार हो गया अब यह हो गया है जो कल्ली निकालेंगे चून जो पड़ेगा उसके लिए इसको दो भाग में खोल्ड कर लेते हैं हम इस कपड़ा को देखो ऐसे बैठा लेते हैं तब देखिए दोस्तो हमने इसको दो खोल्ड में इसे रख लिया है कपड़ा को अब इसको हम कहां से सिनाप लगाएंगे एक कल्ली पड़ेगा यहां किनारे लख रखते हैं अब यहां से जो है हमने यहां का आशन का हम मारका लगाएंगे नौ इंची पर यहां पर हम 9 इंची को मारका लगा दिये हैं अब यहां से निकले गाई यह वैसे डोरी बन जाएगा अब इधर भी हम यहां इसे 9 इंची पर लगा लेते हैं अब इस लाइन से हम यहां पर जो मारका लगाए हैं यहां से लेकि हम यहां तक ही ऐसे निसान लगा लेते हैं जो कली कटके निकलेगा उसका ऐसे काटने में बिल्कुल ऐसे असान परता है एजी तरीका है अब यह हमने मारका लगा दिया है अब इसको हम फोल्ट इधर कसे कर लेते हैं ताकि काटने में असान पड़े तब से पहले हम उपर का जो कपड़ा है उसे हम ऐसे निकाल लेते हैं एक इंची कपड़ा है अब यहां से हम कटिंग जो करेंगे इसको हम कटिंग कर लेते हैं कि मेरा क्या होगा कल्ले से कट गिया है अभी बंद है इसे हम इसे इसको कटिंग कर देते हैं कि अब दो कली हो गया है अब दो कली इधर हो गया है कि अब चार कर लिए है अभी पैजामा लगाएंगे फिर अटाइच करेंगे वह भी हम बता रहें हैं इसमें भी है चारों पल्ला यहां पर से यह अटाइच हो जाएगा इसमें अब पलस है बेल्ट है अब यह मोहरी तो फोल्ट हो जाएगा अब दोस्तों हमने इसे कटिंग तो बिल्कुल ऐसे पूरा तरीका से बता दिये हैं अब बिल्कुल अब तो यह सिलाई में अटाइच होगा और इधर यहां पके भाग जो आसन यह बनेगा आगे का और इसमें फिर यह बेल्ट लगेगा यहां तो यह चूनट पूरा पर जाएगा तो यह चूनट में पूरा इसमें अटाइच हो जाएगा तो देखे दोस्तों ऐसे मेरे चैनल पर जाके इसे तरह तरह की वीडियो आप डाला हुआ है उस पर बिल्कुल आप लोग जाकर देख सकते हैं तो